Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 29th of April 2021. तो गाइज आज है तारीख 29 अप्रैल 2021 और है थर्सडे। देखेंगे आज का the Hindu complete newspaper. The Hindu complete newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आप लोगों को ये कंप्लीट न्यूज़पेपर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम और फिर जाकर सर्च बॉक्स में टाइप करना है Deepak Yadav education. As you can see guys, आप लोगों को ये चैनल मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। देखो अगर आप लोगों को इस तरीके से ये चैनल नहीं मिलता है तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप सभी लोगों को टेलीग्राम का लिंक दे दिया गया है, वो लिंक इसी चैनल का है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे ऑटोमेटिकली ये चैनल ओपन हो जाएगा, इसको जाकर ज्वाइन कर लेना। ज्वाइन करने से फ़ायदा क्या होगा, यहाँ पे आपको डेली बेसिस पे द हिंदू न्यूज़पेपर मिल जाता है, डेली करंट अफेयर के वीडियो का पीडीएफ, डेली बहुत सारे डिजिटल नोट्स, और ये सारी चीज़ें मिलती हैं बिल्कुल फ्री में, तो जाकर इसको ज़रूर ज्वाइन करना। नाउ बढ़ते हैं आगे, और आगे बढ़ने से पहले हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी लोगों को मैप में जाकर देखना है मोनाको को। मोनाको कहाँ पर है एग्जैक्टली लोकेटेड, अच्छे से मैप में देखना, इंडिया के कंपैरिजन में कहाँ पर है। फिर उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रखने वाले हो। नाउ सबसे पहला आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे क्या बोला गया है। जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसने वेडनेसडे में एक चीज़ मैंडेटरी कर दी है, कंपलसरी कर दी है। वो क्या, देखो अभी हाल ही में इलेक्शंस हुए, अब जो वोट डले थे उनकी काउंटिंग होगी, गिनती होगी सबकी। तो जो काउंटिंग होगी, अब काउंटिंग हॉल्स में जाने से पहले जो भी कैंडिडेट्स एजेंट्स होंगे, जो भी जाएंगे वहाँ पर, उनके पास कोविड नाइन्टीन का रिजल्ट्स होना चाहिए और वो जो कोविड नाइन्टीन का रिजल्ट होगा वो नेगेटिव होना चाहिए। साथ ही साथ जो वैक्सीन है उनकी दोनों डोजेज़ उनको लगी होनी चाहिए, ऐसा यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बताया है। और उसके बाद हमने कल भी डिस्कस किया था, एक चीज़ और यहाँ पे अनाउंस कर दी गई है ईसीआई के द्वारा, वो क्या है कि देखो कोई भी जीतता है अच्छी बात है, लेकिन जीतने के बाद जो भी प्रोसेशंस होते हैं, जुलूस वगैरह निकाला जाता है, उन सब चीज़ों के ऊपर बैन लगाया जाएगा, भीड़ इकट्ठी नहीं करी जाएगी। ये सब चीज़ें क्यों करी जा रही हैं? क्योंकि कोविड नाइन्टीन पैंडमिक काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है इंडिया के अंदर, काफ़ी क्रिटिकल सिचुएशन हम लोगों को देखने को मिल रही है। ओके, तो ये था कुछ अपडेट छोटा सा। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे नेक्स्ट आर्टिकल बात करी गई है जो वैक्सीन रजिस्ट्रेशन है, जो भी 18 साल के लोग हैं। देखो अभी हमने हाल ही में काफ़ी सारे आर्टिकल डिस्कस किए कि 1 मई से जिनकी एज 18 साल है उनसे ऊपर वाले जितने भी एज ग्रुप्स हैं सभी लोगों को वैक्सीनेशन यहाँ पे प्रोवाइड किया जाएगा। लेकिन अब रजिस्ट्रेशन जो है वो स्टार्ट हो चुका है, उसकी बीच में कुछ प्रॉब्लम्स वगैरह भी देखने को मिल रही हैं।
18 से लेके 44 तक, यानी 18 साल से लेके 44 साल तक के लोगों का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। एक मई से उनको भी वैक्सीन लगाई जाएगी। और साथ ही साथ यहाँ पे कुछ ग्लिचेस वगैरह भी देखने को मिले हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है कि यहाँ पे कोई अपॉइंटमेंट वगैरह नहीं मिल रहा है हॉस्पिटल्स में वैक्सीनेशन के लिए, ठीक है। आप रजिस्टर्ड करा लो लेकिन कोई अपॉइंटमेंट वगैरह है नहीं, तो ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया है। उसके साथ साथ आपको कहाँ पर रजिस्टर करना है इसको मैं आपको बता दूं, आप भी कर सकते हो। कोविन ऐप पर जाकर आप लोग इसको रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है, इस चीज़ के वैक्सीनेशन के लिए। और जो 45 साल से ऊपर वाले लोग हैं उन सबको वैक्सीनेशन एज यूजुअल प्रोवाइड करवाया जाएगा जैसा अभी तक चल रहा था। ओके ना उसके बाद एक छोटा सा आर्टिकल नीचे भी यहाँ पर दे रखा है। देखो बोला क्या गया है, जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है उसने जो कोविशील्ड के प्राइस है उसको थोड़े से कट डाउन कर दिए हैं, कम कर दिए हैं, तीन सौ रुपये यहाँ पे कर दिया है। अभी तक कितना था, अभी चार सौ रुपये था, सौ रुपये यहाँ पे कम कर दिए गए। ये जो पिक्चर देख रहे हो आप इस पर्सन का, ये है अदर पूनावाला। ये सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं, सीईओ हैं। और दूसरी चीज़, जो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया है वो दुनिया में सबसे ज़्यादा वैक्सीन्स को प्रोड्यूस करती है, सबसे ज़्यादा कैपेबिलिटी है इस इंस्टीट्यूट के पास। ये आप लोगों को ध्यान रखना है। कहाँ पर है, बेंगलुरु के अंदर, ये आपको देखने को मिल जाएगा। ओके चलो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आर्टिकल आप देख पाओगे, काफ़ी दिनों बाद ये आर्टिकल देखने को मिला है। अभी आप लोगों को मालूम होगा कुछ दिनों पहले एक लॉ को पास किया गया था जिसका नाम था national capital territory of Delhi amendment act two twenty twenty one, ठीक है। जो ये हमारा national capital territory of Delhi act था, इसमें थोड़ा सा संशोधन किया गया, अमेंडमेंट किया गया, बदलाव किया गया। बदलाव क्या था कि जो दिल्ली के लेफ्टिनेंट गवर्नर होंगे, उन लेफ्टिनेंट गवर्नर को क्या होगा, उनके पास जो पावर्स हैं वो थोड़ी सी और ज़्यादा बढ़ जाएंगी। अब वो अपना डिसीजन वगैरह भी ले सकेंगे, जो भी सरकार वहाँ पे जो भी काम करेगी उसमें डिसीजन वगैरह ले सकेंगे जो लेफ्टिनेंट गवर्नर्स होंगे वो, ठीक है। अब यहाँ पे ये सिस्टम आ चुका था, लेकिन अभी हमने काफ़ी बार डिस्कस कर चुका है ये थे, ये लॉ क्या है, ठीक है, ये अमेंडमेंट क्या हुआ है, कौन कौन सी पावर्स को बढ़ाया गया है, ये सब हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं और बहुत बार डिस्कस कर चुके हैं, लगभग पंद्रह दिन लगातार डिस्कस कर चुके हैं। बहुत सारे नोट्स भी आप लोगों ने बनाए होंगे, ठीक है, तो उसी के बारे में बताया गया है। Now news क्या है, न्यूज़ ये है कि जो ये अमेंडमेंट एक्ट लाया गया था, अब इसको इफेक्ट में आ जाएगा, नहीं वर्किंग में आएगा सत्ताईस अप्रैल से। तो सत्ताईस अप्रैल से हम लोग यहाँ पर वर्किंग में लाने वाले हैं इसको, एक तरीके से आ चुका है ये। अब देखेंगे आने वाले टाइम पे किस तरीके से ये एक्ट वर्क करता है और ये किस किस रीज़न की वजह से न्यूज़ में आता है, और हम लोगों को देखने को मिलेगा काफ़ी सारे रीजंस की वजह से न्यूज़ में आता रहेगा। चलो आगे बढ़ते हैं उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ।
यहाँ पर एक छोटा सा आर्टिकल है। देखो आसाम में ना कल एक बहुत ही बड़ा अर्थक्वेक आया, भूकंप आया, जिसमें आप कह सकते हो जान तो बहुत कम लोगों की गई है, जान गई नहीं एक तरीके से, यहाँ पे बताया नहीं है कि इंजरीज वगैरह बहुत ही कम, ठीक है, डेटा अभी अच्छे से आया ही नहीं है। यहाँ पे आप देख पाओगे दो लोगों की जान तो गई है, किसकी वजह से? शॉक की वजह से, उन्हें शॉक लगा इस अर्थक्वेक से। ये जो अर्थक्वेक था इसका मैग्नीट्यूड था लगभग 6.4 का, तो आप समझ सकते हो ये बहुत बड़ा मैग्नीट्यूड हो गया, बहुत बड़े लेवल पर ये अर्थक्वेक देखने को मिला, आसाम में आया था ये, ठीक है। और कब आया? आ, कल आया था साढ़े साढ़े सात बजे के आसपास, ठीक है, सेवन फिफ्टी वन एग्जैक्टली जो यहाँ पर टाइम बताया गया है। ओके, उसके साथ साथ यहाँ पे आप देख पाओगे इसमें एक और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये आती है कि इस टाइप का जो लास्ट अर्थक्वेक आया था जो सिक्स मैग्नीट्यूड का था वो आया था उनतीस जुलाई 1960, ठीक है, ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ जुलाई 1960 में इस टाइप का अर्थक्वेक देखने को मिला था। नाउ उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कितने टाइम बाद सिक्स मैग्नीट्यूड से अब यहाँ पे अर्थक्वेक देखने को मिला है। चलो आगे बढ़ते हैं। नाउ आते हैं पेज नंबर एट के ऊपर। यहाँ पर आप देख पाओगे एक आर्टिकल है, बोला गया है कोवैक्सीन जो है आपका मालूम होगा, एक हमारे पास दो पॉपुलर वैक्सीन है कब से सबसे ज़्यादा, एक है कोवैक्सीन, दूसरी है कोविशील्ड। अब जो एक कोवैक्सीन वाली वैक्सीन है ये प्रोटेक्ट करती है हम लोग को हमारे सेकेंड वेरिएंट से, ठीक है, जिसको हम लोग डबल म्यूटेशन वेरिएंट बोलते हैं और जिसका नाम है B point one point six one seven. आपको ध्यान रखना है, ये आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है इस वेरिएंट का नाम। तो वेरिएंट का नाम है B point one point six one seven. तो कोविशील्ड जो है, सॉरी कोवैक्सीन जो है हम लोगों को इस वाले डबल म्यूटेशन कोरोना वायरस से प्रोटेक्ट करता है, ऐसा यहाँ पे स्टडीज़ के द्वारा बताया गया है और काफ़ी सारी रिसर्चेस वगैरह प्रोवाइड करवाई गई हैं। नाउ अभी आप लोगों को मालूम होगा हाल ही में आ, हमारी कंट्री के अंदर काफ़ी तेज़ी से केस बढ़े हैं, एक डबल म्यूटेशन देखने को मिला था, यानी एक ही कोरोना वायरस उसके अंदर दो बड़े बदलाव हुए थे और जो दो बड़े बदलाव हुए थे उसके नाम यहाँ पे आप लोग देख पाओगे। पहला यहाँ पे नाम दिया गया था E four eight four Q और दूसरा दिया गया था L four two five R. अब दोनों को यहाँ पर मिलाकर ये जो डबल म्यूटेशन है इसको पूरा का पूरा नाम दिया गया था B point one point six one seven. और जो कोरोना वायरस है, मतलब यहाँ पर इस तरीके से आप देख पाओगे उसके ऊपर स्पाइक्स हैं, स्पाइक्स के अंदर ये म्यूटेशन देखने को मिला था, ये चेंज देखने को मिला था, जिसकी वजह से आज के टाइम पर आप लोग देख सकते हो केसेस वगैरह कितनी तेज़ी से निकलते हुए भी नज़र आ रहे हैं। ओके, चलो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ देखेंगे। यहाँ पर ये अगेन जो पेज नंबर वन पे आर्टिकल था उसी के बारे में बताया गया है कि जो अर्थक्वेक आया था आसाम में उसके बारे में। यहाँ पे एक पर्सन का इंटरव्यू हुआ है तो उसके बारे में बताया गया है। नाउ पेज नंबर नाइन पर आते हैं। यहाँ पे आप देख पाओगे हॉस्पिटल के अंदर आग लगी है जिसकी वजह से चार लोगों की जान गई है मुंबई के अंदर। तो इस तरह की सिचुएशन हम लोगों को बहुत सारी देखने को मिल रही है आज के टाइम पर।
बहुत सारे हॉस्पिटल्स के अंदर आग लगती हुई हम लोगों को नज़र आ रही है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे, जो मारुति सुजुकी है वो ऑक्सीजन बनाएगा, ठीक है, ऑक्सीजन को अवेलेबल करवाएंगे जहाँ पर भी आप कह सकते हो आज के टाइम पर ज़रूरत पड़ रही है और ज़रूरत बहुत ही ज़्यादा है। ऑक्सीजन क्राइसिस देखने को मिल रहा है। नाउ मारुति सुजुकी जो है ऑक्सीजन को अवेलेबल करेगी जल्द से जल्द मेडिकल नीड्स के लिए। और हुंडई ने अनाउंस करा है कितना रिलीफ पैकेज कम से कम 20 करोड़ रुपए का यहाँ पे ये अनाउंस किया गया है, ताकि इसमें कुछ अमाउंट प्रोवाइड करवाया जाएगा ताकि अच्छी तरीके से चीज़ों को इम्प्लीमेंट करा जा सके और हम लोग कोविड से लड़ सकें। उसके बाद लगभग 3000 लोगों की डेथ हुई है एक सिंगल इस डे के अंदर। अगर हम देखें पिछले दो दिन से लगातार 3000 लोगों की मौत हो रही है इस कोविड नाइन्टीन की वजह से। और जो महाराष्ट्र है वो अभी भी टॉप पर है। महाराष्ट्र के बाद दिल्ली, उत्तर प्रदेश, कर्नाटका, ये सारे स्टेट्स हैं। और केसेस की अगर हम बात करें तो 3 लाख से भी ज़्यादा केसेस निकल कर आ रहे हैं पिछले कुछ दिनों से, जिसमें अगेन महाराष्ट्र टॉप के ऊपर आ जाता है। उसके बाद यहाँ पे बात करी गई है सिंगापुर की, तो सिंगापुर हमें बहुत सारे आप कह सकते हो रिलीफ प्रोवाइड करवा रहा है। उसी तरीके से लगभग 15 नेशंस, 15 कंट्रीज़ ने हम लोगों को बहुत सारी हेल्प प्रोवाइड करवाई है। और यहाँ पर सिंगापुर है जो कि 2 एयरक्राफ्ट को सेंड कर रहा है। साथ ही साथ सिंगापुर ने हम लोगों को अभी क्रायोजेनिक ऑक्सीजन टैंकर्स भिजवाए हैं, ठीक है, जिससे हम लोगों को काफ़ी हेल्प मिलने वाली है। हम लोग जो भी ऑक्सीजन क्राइसिस चल रहा है आज के टाइम पर इंडिया में, उसको कहीं ना कहीं कंट्रोल कर सकते हैं इस हेल्प से। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे प्रोवाइड करवाई गई हैं। साथ ही साथ यूएसए वगैरह भी काफ़ी हद तक हेल्प कर रहे हैं आज के टाइम पर इंडिया की, उसके बारे में भी आगे डिस्कशन किया गया है, हम लोग आगे बात करेंगे। नाउ पेज नंबर 11 और 12 ये पूरा एडवर्टीजमेंट भरा हुआ पेज है, किसी काम का है नहीं हमारे। Page number 13 that is world section, देखेंगे दुनियादारी में क्या चल रहा है। सबसे पहले यहाँ पे आर्टिकल आप देख पा रहे होंगे, बात करी गई है कि जो यूएस है, अमेरिका हम लोग को भेजेगा इंडिया जो वैक्सीन्स वगैरह सेंड करी जाएंगी। और इन चीज़ों के ऊपर बार बार यहाँ पे जोर दिया है जो बाइडन ने, जो कि यूएस के प्रेसिडेंट हैं, और यहाँ पर डिस्पैच करने वाले हैं पूरा का पूरा जो हेल्प है वो यहाँ पर इन्होंने खुद बोला है। देखो बात हुई है फ़ोन पे हमारे पीएम के द्वारा और वहाँ के प्रेसिडेंट के बीच में आपस में फ़ोन पे बातचीत हुई है। इन्होंने बोला कि जो है अब यहाँ पर डिस्पैच करेंगे लगभग पूरी सीरीज़ और हेल्प प्रोवाइड करवाएंगे इंडिया को पूरी तरह से जितना हो सकेगा, और वैक्सीन्स वगैरह प्रोवाइड करवाएंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, raw material for vaccines provide करवाने वाले हैं, कच्चा माल प्रोवाइड करवाएंगे, जो कि अभी तक काफ़ी टाइम पहले इसके ऊपर रोक लगा दी गई थी डोनाल्ड ट्रंप के द्वारा, लेकिन अब यहाँ पे ये प्रोवाइड करवाएंगे। और जिसकी वजह से हम लोग अपनी वैक्सीन की एफिकेसी प्लस वैक्सीन की आप कह सकते हो जो मैन्युफैक्चरिंग है उसको भी रैंप अप कर पाएंगे। तो इस तरीके की यहाँ पर हेल्प मिल रही है यूएस की साइड से। और यहाँ पे आप देख पाओगे काफ़ी कुछ किया है बहुत सारी कंट्रीज़ ने। उसके साथ साथ यहाँ पे इंडिया, ऑस्ट्रेलिया, जापान, इन तीनों ने मिलकर पुश किया है सप्लाई चेन रेजिलियंस को। सप्लाई के ऊपर ये तीनों ही बॉडीज़, ये सॉरी, ये तीनों ही कंट्रीज़ मिलकर काम करने वाली हैं।
ताकि चाइना के ऊपर से जो डिपेंडेंसी है, रिलायंसी है, उसको ख़त्म किया जा सके, उसको कम किया जा सके। तो ये जो सप्लाई चेन रेजिलियंस इनिशिएटिव है, इसको हाल ही में लॉन्च किया गया है ट्यूसडे में, ठीक है, किसके द्वारा? हमारे ट्रेड मिनिस्टर ऑफ इंडिया के द्वारा। और यहाँ पे आप देख पाओगे जापान भी इंक्लूड है इसके अंदर, ऑस्ट्रेलिया भी इंक्लूड है। आपस में मिलकर हम लोग जो है ये सप्लाई करने वाले हैं। जो तीनों साइड है इन्होंने एग्री किया, जो पैंडमिक है, पैंडमिक की वजह से ये सारी सिचुएशन दिख रही है, आपस में मिलकर कोऑपरेट करके वर्क करेंगे, रिस्क मैनेज करेंगे, सप्लाई चेन में जो भी दिक्कतें आती हैं, बाधाएं आती हैं, उन सबको कम किया जाएगा, ठीक है। ये तीनों कंट्रीज़ मिलकर आपस में मिलकर काम करने वाली हैं। सबसे बड़ा रीज़न ये है कि ये लोग चाइना को टैकल करेंगे, ठीक है। तो इसके बारे में भी यहाँ पर मेंशन किया गया है। और आज के टाइम पर चाइना काफ़ी तेज़ी से ग्रो होता हुआ भी नज़र आ रहा है। That is why यहाँ पे एक और रीज़न है कि मिलकर बाकी सारी कंट्रीज़ को काम करना भी पड़ेगा। नाउ उसके बाद आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल। यहाँ पे आप देख पाओगे बोला गया है जो यूरोपियन यूनियन लॉ मेकर्स हैं उन्होंने एक्सेप्ट किया है, एक तरीके से उन्होंने हाँ कर दिया है कि जो पोस्ट ब्रेग्जिट ट्रेड एग्रीमेंट है उस चीज़ को लेकर। क्या मतलब है ये देखो, आपको मालूम होगा अभी ब्रेग्जिट हुआ था। ब्रेग्जिट मतलब ब्रिटेन का एग्जिट होना, किससे? यूरोपियन यूनियन से। यूरोपियन यूनियन से ब्रिटेन का एग्जिट होना मतलब बाहर निकलना, उसको बोला गया है ब्रेग्जिट। नाउ अब क्या है, जो यूरोपियन यूनियन के लॉ मेकर्स हैं, ठीक है, उन्होंने बोला है कि देखो अभी जब ये अलग हो गया तो व्यापार वगैरह भी अलग हो जाएगा, ऑब्वियसली बात है, बिजनेसेस वगैरह भी सब अलग हो जाएंगे। नाउ अब जब यूरोपियन यूनियन के जो है जो लॉ लॉ मेकर्स हैं, ठीक है, जो भी यहाँ पर बनाते हैं सब कानून वगैरह, उन्होंने यहाँ पे बोला कि देखो जो भी पोस्ट ब्रेग्जिट है, यानी कि अभी जो ब्रेग्जिट हुआ है उसके बाद जो ट्रेड एग्रीमेंट है वो किया जाएगा, यानी जो यूरोपियन यूनियन लीडर्स हैं और जो ब्रिटिश काउंटर पार्ट हैं, यूरोपियन बिजनेसमैन है, ये सब मिलकर अब यहाँ पे काम करने वाले हैं। और आपस में यूके जो है, अगर हम बात करें ब्रिटेन जिसको हम लोग बोलते हैं, यूके का एग्जिट हुआ है यूरोपियन यूनियन से, नाउ अब यूके ट्रेड कर पाएगा इस तरीके से यूरोपियन यूनियन के साथ, ऐसा यहाँ पे बताया गया है। देखेंगे कैसे कैसे यहाँ पे आगे ट्रेड होता हुआ नज़र आता है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे, बोला गया है China pushes defence ties with Bangladesh and Sri Lanka. China अपने जो डिफेंस टाइज है ना, डिफेंस आपके साथ कह सकते हो जो रिलेशंस हैं वो और इम्प्रूव कर रहा है किसके साथ, बांग्लादेश के साथ और श्रीलंका के साथ। श्रीलंका के साथ अगर हम बात करें तो पहले से ही चाइना के रिलेशंस काफ़ी अच्छे ही हैं। चाइना ने बहुत सारा इन्वेस्टमेंट कर रखा है, बहुत सारा पैसा दे रखा है और लोन भी बहुत सारा प्रोवाइड करवा रखा है। तो इनफैक्ट श्रीलंका के साथ जो रिलेशंस है वो काफ़ी अच्छे भी हैं। उसके बाद यहाँ पे आप देख पाओगे जो चाइना के मिनिस्टर हैं, minister of defence we Fenghe, ये इन्होंने विज़िट किए बांग्लादेश और श्रीलंका और जाकर वहाँ पे आप कह सकते हो बातचीत करी है इस चीज़ को लेकर कि किस तरीके से ये जो कंट्रीज़ हैं ये मिलकर अपने कोऑपरेट करके चल सकती हैं, डिफेंस टाइज को इम्प्रूव कर सकती हैं, ठीक है। और यहाँ पे बोला गया है कि जो भी बातचीत हुई है वो एक्सट्रीमली फ्रूटफुल रही है, यानी काफ़ी फ़ायदेमंद बातचीत रही है इन सभी कंट्रीज़ के बीच में।
साथ ही साथ बीजिंग ने यहाँ पे एक्सटेंड कर दिया है अपना लोन, मतलब चाइना ने लगभग टू बिलियन डॉलर्स का जो लोन्स है उसको बढ़ा दिया गया है श्रीलंका के लिए, ठीक है। और बहुत सारा लोन्स ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखा है, बहुत सारे इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर श्रीलंका काम, सॉरी चाइना काम करता है श्रीलंका के अंदर। उसके साथ साथ यहाँ पे बात करा गया है कि किस तरीके से ये अपने कॉपरेशन को, यानी कि जो कंट्रीज़ हैं अपना जो कॉपरेट है, कॉपरेशन है उसको और ज़्यादा कैसे गहरा कर सकते हैं। इक्विपमेंट टेक्नोलॉजीज़ के ऊपर यहाँ पर ये काम करने वाले हैं। साथ ही साथ ये साथ में मिलकर मेंटेन करेंगे रीजनल पीस एंड स्टेबिलिटी, साथ में मिलकर शांति बनाकर ये काम करने वाले हैं, ऐसा ही भी यहाँ पर बताया गया है। ओके, तो मिलकर डिफेंस टाइज को इम्प्रूव किया जा रहा है। और यहाँ पे आप देख पाओगे जो ये चीज़ें छोड़ी हैं मैंने, उसमें वही चीज़ बताई गई है, मैंने एक शब्द में बता दिया कि जो चाइना है वो श्रीलंका के अंदर डेवलपमेंट कर रहा है, तो वो डेवलपमेंट के बारे में बताया जा रहा है, पोर्ट बना रहा है इतने इतने रुपए लगाकर, तो उस चीज़ के बारे में यहाँ पर चीज़ें मैंशनड करी गई हैं। ओके, नाउ बढ़ते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। यहाँ पे आते हैं पेज नंबर 14 के ऊपर, दैट इज़ बिजनेस सेक्शन, और इकोनॉमी से रिलेटेड आर्टिकल एक ही यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। बोला गया है जो सेकेंड वेव है कोविड नाइन्टीन की, उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा जो इंडिया की रिकवरी है वो हर्ट हुई है, और हम लोग काफ़ी अच्छे से रिकवर कर रहे थे। पिछले पाँच महीने में कोई केसेस नहीं देखने को मिल रहे थे, काफ़ी तेज़ी से हम लोग आगे बढ़ना चालू हो गए थे, इंडस्ट्रीज़ वगैरह अपने लाइन पर आ चुकी थी। लेकिन आप देख पाओगे आप पंद्रह दिन के अंदर ये हाल हो चुका है कि ऐसा लग रहा है सब कुछ वापस से बंद हो जाएगा। और इस सेकेंड वेव की वजह से हमारी इकॉनमी तो हिट हो ही रही है और काफ़ी ज़्यादा आप कह सकते हो रिस्क भी हो चुका है हमारी इकॉनमी को। जो प्रेडिक्शंस वगैरह करी जा रही थी, प्रोजेक्शंस बहुत सारी रिपोर्ट कर रही थी इंडिया की इकॉनमी ग्रो होगी, इंडिया की इकॉनमी ग्रो होगी, बहुत सारी रिपोर्ट्स ने अब यहाँ पर कोई भी चीज़ें पब्लिश नहीं करी हैं। एक आधी रिपोर्ट्स हैं जो कि ये बताती हैं कि हाँ अब जो ग्रोथ होगी वो 11% होगी, यानी प्रेडिक्शंस भी कम हो चुकी हैं। उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है कि आज के टाइम पर बहुत बुरी तरीके से चीज़ें हिट हो रही हैं। आप देख पाओगे इंडस्ट्रीज़ वगैरह काफ़ी हद तक डाउन पहुंच गई हैं इन सब सिचुएशन की वजह से। नाउ चलते हैं एडिटोरियल सेक्शन की तरफ, देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स को। नाउ आते हैं पेज नंबर सिक्स के ऊपर। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे पहला एडिटोरियल, देखो बराबर वाला तो ऑक्सीजन क्राइसिस के बारे में बताया गया है, इसको आप लोग छोड़ सकते हो। नाउ यहाँ पर हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। चलो यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसने बहुत सारे कदम उठाए हैं। अब उन कदम को यहाँ पे बोला जा रहा है वो सैल्यूटरी स्टेप्स हैं, यानी सैल्यूट करने का मन करता है। अब यहाँ पर आप देख पाओगे सबसे पहले तो मैंने आपको बताया था कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है उसने ये बोल दिया कि देखो जो भी जीतता है अच्छी बात है, लेकिन जो जीतने के बाद प्रोसेशंस होंगे, ठीक है, जुलूस निकलेगा, वो जो चीज़ें हैं उसको बैन करा जाएगा। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे जो विक्ट्री प्रोसेशंस हैं उनको बैन किया जाएगा, ऐसा यहाँ पे ईसीआई ने बोला है, क्योंकि आज के टाइम पर कोविड काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है और ये जो रिजल्ट्स है वो दो मई को सबके सब डिक्लेयर होने वाले हैं और जो भी जीतेगा वो अकेला बंदा जाएगा, अपना इलेक्शन सर्टिफिकेट कलेक्ट करे और वापस आ जाए, जब कुछ ज़्यादा यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसा यहाँ पे ईसीआई ने बोला है।
ताकि जो इन्फेक्शन है हम उसको रोक सकें, जिस कोविड की चेन को ब्रेक डाउन कर सकें। उसके साथ साथ यहाँ पे अभी जब काउंटिंग होगी तो काउंटिंग हॉल में क्या क्या होगा कि देखो जो भी पर्सन जाएगा, जो भी एजेंट कैंडिडेट जाएगा, उसके पास एक निगेटिव टेस्ट रिपोर्ट होनी चाहिए अपनी कोविड नाइन्टीन की। दूसरी चीज़ यहाँ पे एक आप कह सकते हो कि जो वैक्सीन के डोजेज़ हैं वो दोनों यहाँ पर डोजेज़ लगे होने चाहिए। अभी बीच में मद्रास हाई कोर्ट के बीच में और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के बीच में ऐसा डिस्प्यूट सा देखने को मिल रहा था। मद्रास हाई कोर्ट बोल रहा था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने सही से नहीं काम किया। नाउ अब यहाँ पे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया बोल रहा था कि ये सारी जिम्मेदारी हमारी नहीं है, लेकिन फिर भी आप देख पाओगे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने बहुत सारे स्टेप्स यहाँ पे उठाए हैं, बहुत ही बेहतरीन स्टेप्स, जिसको बोला गया है यहाँ पे राइटर के द्वारा अ सल्यूटरी स्टेप्स। उसके बाद यहाँ पर अभी देखो जो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया, इसका मेन काम क्या होता है कि जो हमारी कंट्री है इंडिया, उसके अंदर इलेक्शंस वगैरह को कंडक्ट करवाना, अच्छे से चुनाव वहाँ पे हो जाए, ठीक है, free and fair elections conduct हो पाए, ऐसा यहाँ पे काम है ईसीआई का। Now question ये उठता है सभी लोगों से, जो ईसीआई के आज के टाइम पर चीफ हैं वो कौन है, वो आपको बताना है, ठीक है। नाउ यहाँ पे आगे बात करते हैं, चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है, नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना ईसीआई के, ठीक है, काफ़ी बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो उसी के बारे में यहाँ पे बताया गया है और ज़्यादा नहीं है, इलेक्शंस वगैरह के बारे में बताया गया है, कौन कौन से पोलिंग स्टेशंस में कितना कितना यहाँ पर उस चीज़ के बारे में डिस्कशन किया गया है, उसको आप लोग छोड़ सकते हो। बोला यह गया है जितना छोटे टाइम में इलेक्शन होगा उतनी ज़्यादा सेफ होता है और उतना ज़्यादा बढ़िया होता है, जितना आप लंबा खींचोगे उतना ज़्यादा यहाँ पर बेकार सा हो जाता है ना। उसके बाद आता है नेक्स्ट आर्टिकल, यहाँ पे बात करी गई है शॉर्टेज एंड वेस्टेज को लेकर। देखो जो वैक्सीन है आज के टाइम पर वो शॉर्ट सप्लाई हो चुकी है उनकी, उसके बारे में बात की गई है। और यहाँ पे वेस्टेज भी देखने को मिल रही है, यानी कि देखो वैक्सीन शॉर्टेज तो देखने को मिलेगी मिलेगी, साथ ही साथ वेस्टेज भी हो रहा है। अभी तो यहाँ पर हम लोग जो है वैक्सीनेशन प्रोवाइड करवा रहे हैं, जो भी 45 साल से ऊपर वाले लोग हैं उनको 1 मई से सबको प्रोवाइड करवाई जाएगी ये वैक्सीन। नाउ अब उसके बाद तो हमें स्टॉक काफ़ी ढेर सारा चाहिए होगा, लेकिन उसके बाद अगर हम बात करें सेंटर ने प्रोवाइड करवाई है लगभग 16 करोड़ वैक्सीन डोजेस, जिसमें से जो कंजम्पशन हुआ है, कंजम्पशन हुआ है, कंजम्पशन होने के साथ साथ जो बर्बादी भी हुई है वैक्सीन की वो 14.8 करोड़ डोजेस की हुई है। महाराष्ट्र यहाँ पे आप देख पाओगे कितने हैं महाराष्ट्र के अंदर, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, ये सारा डेटा बताया गया है जो काम का नहीं है। लेकिन यहाँ पे कुछ स्टेट्स हैं जिन्होंने मैक्सिमम नंबर ऑफ़ वैक्सीन्स को रिसीव किया है और उसके बाद कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर मैक्सिमम नंबर ऑफ़ वैक्सीन्स का वेस्टेज हुआ है, जैसे कि लक्षद्वीप के अंदर सबसे ज़्यादा वेस्टेज हुआ है, तमिलनाडु के अंदर सबसे ज़्यादा वैक्सीन वेस्टेज देखने को मिला है, असम, मणिपुर, हरियाणा सभी जगह पर वैक्सीन वेस्टेज बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। नाउ ये वेस्टेज को कम करके हम लोगों को ऐसा यहाँ पे आप कह सकते हो इस वेस्टेज की वजह से भी काफ़ी हद तक शॉर्टेज देखने को मिलेगी, काफ़ी हद तक मात्रा में वेस्टेज देखने को मिला है। नाउ अब यहाँ पे क्वेश्चन क्या है, अब वे फॉरवर्ड क्या है कि इसका आप कह सकते हो सोल्यूशन ये निकाल सकते हो कि आने वाले टाइम पे स्टेट्स को प्लान करना पड़ेगा, पूरी तरह से प्लानिंग करके चलना पड़ेगा सभी लोगों को, अगर वैक्सीन को अच्छी तरीके से सप्लाई करना है और स्मूथ तरीके से आगे बढ़ना है तो, और वेस्टेज से आप कह सकते हो वेस्टेज को इग्नोर करना है तो। नाउ आते हैं पेज नंबर सेवन के ऊपर। यहाँ पे आप देख पाओगे ये वाला आर्टिकल बात करता है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के बारे में, ए एम आर जिसको बोलते हैं, एक सबसे बड़ा एक थ्रेट है, सबसे बड़ा खतरा है, साइलेंट थ्रेट जिसको बोला गया है। अब यहाँ पे साइलेंट थ्रेट क्या है, यहाँ पर एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस क्या होता है, यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे। जो ए एम आर होता है ये कब होता है, जब बैक्टीरिया, वायरस या फिर कोई फंजाई होता है या फिर पैरासाइट्स होते हैं, ये सब बदल जाते हैं अपने टाइम पर। यानी जैसे जैसे टाइम हुआ और ये जैसे जैसे टाइम जो है आप कह सकते हो बीत रहा है, उसके बाद जो बैक्टीरिया वायरसेस हैं वो इसके अंदर बदलाव हो जाता है और इतना तगड़ा बदलाव होता है कि ये जो इन्फेक्शंस होते हैं ये बहुत ही ज़्यादा हार्डर हो जाते हैं, आप इनको ट्रीट ही नहीं कर सकते और जो ये डिजीज़ है एक बहुत काफ़ी बड़ा ख़तरा बन जाती है और फिर इस ये डिजीज़ फैलने का ख़तरा हो जाता है, बहुत सारी इलनेस हो जाती हैं, इनफैक्ट लोगों की डेथ भी हो जाती है। मतलब कि क्या है, बैक्टीरिया, वायरस, फंजाई या फिर पैरासाइट्स, इसके अंदर चेंज होना, टाइम के साथ बदलाव होना और उतना तगड़ा बदलाव होना कि वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए, उसको हम लोग बोलते हैं anti microbial resistance, the silent threat. तो उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। सबसे पहले कोविड नाइन्टीन को बारे में यहाँ पर चर्चा करी गई है कि स्पीड ऑफ कोविड नाइन्टीन की अगर हम बात करें तो काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज़ हुई है, लेकिन उसके बाद हम लोग को ज़रूरत है कि हम कोऑपरेट करें, सर्विलेंस करें, निगरानी रखें, मॉनिटर करें इन सब चीज़ों को, जो भी डिजीज़ है इन सब चीज़ों के ऊपर ध्यान रखा जाए अच्छे से, और जो भी हमें एक आप कह सकते हो कि इम्पैक्ट पड़ रहा है इन सब चीज़ों का पब्लिक हेल्थ के ऊपर, उसके ऊपर ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। साथ ही साथ यहाँ पे ये भी बोला गया है करंट अगर हम हेल्थ और इकोनॉमिक क्राइसिस अगर देखें कोविड नाइन्टीन की वजह से, वो काफ़ी उसने काफ़ी आप कह सकते हो खतरा भी पहुँचाया है। नाउ यहाँ पे अब डिस्कशन किया गया है ए एम आर के बारे में। यह है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस, एक फेनोमेनन जिसमें बैक्टीरिया, फंजाई ये टाइम के साथ और ज़्यादा इतने तगड़े हो जाते हैं कि इनमें मेडिकल ट्रीटमेंट भी काम नहीं करता है। अब ये बोला जा रहा है जो ये ए एम आर सिचुएशन है, अभी तो आप कोविड नाइन्टीन देख रहे हो, नाउ कुछ टाइम बाद जो ये एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है ये काफ़ी बड़ा चैलेंज बनने वाला है फ्यूचर का। और यहाँ पे वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के जो भी डायरेक्टर हैं जनरल टेड्रोस एडनॉन, इन्होंने भी यहाँ पर ये स्टेटमेंट दिया है। साथ ही साथ बोला है आज के टाइम पे भी ये जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है ये काफ़ी बड़ा रिस्पॉन्सिबल है, लगभग हर साल सात लाख डेथ होती है इसकी वजह से, और आने वाले टाइम पे हम बहुत बड़ा क्राइसिस देख सकते हैं इसकी वजह से। हेल्थ और इकोनॉमिक क्राइसिस, लगभग दस मिलियन हर साल डेथ होंगी, ठीक है, एक करोड़ के आसपास हर साल डेथ होंगी, और सौ ट्रिलियन डॉलर तक का यहाँ पे आप कह सकते हो कि ये कॉस्ट लग सकती है इसके अंदर दो हज़ार पचास तक ऐसी सिचुएशन यहाँ पर देखने को मिल जाएगी हम लोगों को। नाउ कुछ चैलेंजेस वगैरह हैं कि जो उस पर वैक्सीन्स सॉरी मेडिसिन्स वगैरह हैं वो भी वर्क नहीं करती हैं।
और जो नियोनेटल और मैटरनिटी मैटरनल मोर्टेलिटी है, ठीक है, मतलब जो बच्चा है या फिर माँ है उनकी डेथ भी इंक्रीज़ होती हुई नज़र आएगी। और बहुत सारी प्रॉब्लम्स हम लोग को कहाँ पर देखने को मिलेगी, एल एम आई सी में, यानी low and middle income countries जो एशिया और अफ्रीका की कंट्रीज़ हैं वहाँ पर बहुत ही सीरियस इम्पैक्ट पड़ने वाला है इसका। इनफैक्ट आज के टाइम पर इसके लिए कोई न्यू थेरेपीज़ जो है अवेलेबल है नहीं, और हेल्थ सिस्टम भी इन कंट्रीज़ का जो लो इनकम कंट्रीज़ हैं वो ज़्यादा अच्छा है नहीं, तो ये सबसे ज़्यादा आप कह सकते हो हिट होंगे। जैसे कोविड नाइन्टीन से ये सारे ही जगह सबसे ज़्यादा हिट हुए हैं, उसके बारे में बताया गया है। हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी जिसका नाम है प्यू ट्रस्ट, इन्होंने फाउंड किया लगभग 95% जो एंटीबायोटिक्स है वो डेवलपमेंट करा जा रहा है उसके ऊपर, क्योंकि हमें इस एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस के अगेंस्ट में हम लोगों को एंटीबायोटिक्स चाहिए अगर हम लोगों को आगे जाकर इन चीज़ों से लड़ना है तो। तो जो मेजर फार्मास्यूटिकल कंपनीज़ हैं उन्होंने आप कह सकते हो कि largely abandoned innovation in the space, यहाँ पे जो एंटीबायोटिक्स है इसके उसमें इतना ज़्यादा इनोवेशंस वगैरह देखने को हम लोगों को नहीं मिल रहा है, नहीं काम हो पा रहा है एंटीबायोटिक्स के ऊपर। एंटीबायोटिक्स के ऊपर यहाँ पे काम करना पड़ेगा। और वे फॉरवर्ड क्या है इसके लिए, जो ए एम आर है एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है, इसके एक्शन, इसके खिलाफ एक्शन उठाने के लिए हमने पहले भी फंड अनाउंस किया है, लगभग वन बिलियन डॉलर का फंड अनाउंस किया गया है ताकि जो डेवलपमेंट वगैरह है, नई नई एंटीबायोटिक्स बनाई जाए, ताकि इस जो एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस है इससे हम लोग बच सकें आज के टाइम पर, ठीक है। और साथ ही साथ यहाँ पे गवर्नमेंट और भी ज़्यादा चीज़ें प्रोवाइड करवाने वाली है ताकि जो है लोगों की जान बचाई जा सके और एंटीबायोटिक्स के ऊपर काम किया जा सके। बहुत सारी कंट्रीज़ का यहाँ पे आप कह सकते हो वर्क बताया गया है, जैसे कि पेरू ने काफ़ी अच्छा काम किया है। पेरू ने पेशेंट को एजुकेशन प्रोवाइड करवाई गई है, एजुकेशन प्रोवाइड करवाई है, ठीक है। देखो काम की एंटीबायोटिक कौन सी हैं और अननेसेसरी एंटीबायोटिक प्रिस्क्रिप्शंस के बारे में भी यहाँ पर बताया गया है। ओके, उसके साथ साथ ऑस्ट्रेलिया ने भी यहाँ पर ऐसे ही कुछ स्टेप्स उठाए हैं, इन्फ्लुएंस करा है सभी लोगों को। उसके साथ साथ डेनमार्क ने भी, यूरोपियन यूनियन ने भी, बहुत सारी कंट्रीज़ हैं जिन्होंने यहाँ पर इसके खिलाफ बढ़िया से स्टेप उठाए हैं, तो इंडिया को भी यहाँ पर ऐसे यहाँ पर कदम उठाने पड़ेंगे। उसके बारे में बताया गया है कि देखो सबसे बड़ी बात ये जो है मेडिसिन से ट्रीट नहीं हो पाएगा, तो इस चीज़ के ऊपर यहाँ पे काम करना पड़ेगा। जो कंज्यूमर्स वगैरह होंगे उन सबको एडुकेट करना पड़ेगा, एक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करवानी पड़ेगी, ताकि जो है देखो होता क्या है ना, एकदम तेज़ी से डिमांड बढ़ने लगती है किसी भी दवाई की, भाई जो है वो काम की हो ना हो, ठीक है, तो उस चीज़ तरह की चीज़ें ना देखने को मिले तो एक प्रॉपर इन्फॉर्मेशन वगैरह प्रोवाइड करवाई जाएगी। ओके, तो इम्प्रूव्ड एक सर्विलेंस होना चाहिए जिसमें हम लोग यहाँ पर चेक करते रहें इस पूरे माइक्रोबियल रेजिस्टेंस को। साथ ही साथ जो ये वायरल डिजीज़ है जैसे कि कोविड नाइन्टीन आउटब्रेक देखने को मिला है, पैंडेमिक्स देखने को मिला है, ये भी काफ़ी हार्डर है इनको प्रेडिक्ट करना। उसी तरीके से इस चीज़ को भी काफ़ी मुश्किल है प्रेडिक्ट करना, लेकिन मुश्किल है, इम्पॉसिबल नहीं है, तो इसके ऊपर हम लोग को अभी से काम करना होगा। ओके, उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप देख पाओगे, बोला गया है मिस इन्फॉर्म्ड एंड मिसलीडिंग के बारे में। जो हेल्थ मिनिस्ट्री की गाइडलाइंस हैं कोविड नाइन्टीन को मैनेज करने के लिए, उसके बारे में बताया गया है। देखो कोविड नाइन्टीन के प्रति अभी हाल ही में बहुत सारी वैक्स बहुत सारी मेडिसिन्स का नाम काफ़ी पॉपुलर हुआ, बहुत सारी मेडिसिन्स बिकी हैं दबाकर, ठीक है, ब्लैक मार्केटिंग हुई है, काला बाजारी हुई है, तो उसके बारे में बताया गया है। जो मिस मैनेजमेंट गाइडलाइंस हैं तो उसके बारे में देखो, सबसे पहले तो जो हेल्थ मिनिस्ट्री है उसको गाइड मैनेजमेंट गाइडलाइंस सेंड करनी पड़ेंगी ताकि जो है अच्छी तरीके से यहाँ पर चीज़ों को देखा जा सके। आज के टाइम पर अगर हम बात करें, बहुत सारी दवाइयाँ जैसे कि हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विन और ये सारी जिस जो कि किसी काम की नहीं आई हैं, इफ़ेक्टिवनेस उनके अंदर है नहीं, लेकिन खूब दबा कर इनकी बिक्री हुई है। तो हमें गाइडलाइंस अच्छे से फैलानी पड़ेंगी, एजुकेशन, इन्फॉर्मेशन सब कुछ प्रोवाइड करवाना पड़ेगा ताकि जो है इस तरह की सिचुएशन ना देखने को मिले, गलत चीज़ की डिमांड ना बढ़े। तो आप देख पाओगे यहाँ पर जो लैक ऑफ गाइडेंस है उसकी वजह से बहुत सारी मेडिसिन जैसे कि यहाँ पे अजिथ्रोमाइसिन हो गया, डॉक्सीसाइक्लिन हो गया, फेविपिराविर, इटोलिजुमाब और यहाँ पे कोरोनिल, इस तरीके की यहाँ पर जो अभी मेडिसिन है ये काफ़ी हद तक बिकती हुई नज़र आई है। इनकी डिमांड काफ़ी तेज़ी से इंक्रीज़ होती हुई नज़र आई है, जो कि सही नहीं है क्योंकि ये जो मेडिसिन हैं ये लेस इफेक्टिव हैं और उसी तरीके से इसके अंदर इंक्लूड करा गया है, रेम रेमडेसिविर को भी इंक्लूड करा गया है, वो भी ज़्यादा इफेक्टिव नहीं है, लेकिन आज के टाइम पर आप देख पाओगे उसकी कितनी कालाबाजारी हो रही है। बहुत सारी जगह पर न्यूज़ आपको देखने को मिलेगी, बीस बीस हज़ार रुपये में उस आप कह सकते हो उन वैक्सीन्स को यहाँ पर बे, बेचा जा रहा है। इस तरह की यहाँ पे प्रॉब्लम्स नज़र आ जाती हैं अगर यहाँ पर कुछ भी मिसमैनेजमेंट होता है, अगर गाइडेंस नहीं होता तो। एक प्रॉपर गाइडेंस प्रोवाइड करवाना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। अब क्या करना पड़ेगा, हेल्थ मिनिस्ट्री को गाइडलाइंस आप कह सकते हो डालनी पड़ेंगी, मैनेजमेंट गाइडलाइंस की आपको इस तरीके से इन वैक्सीन्स के ऊपर नहीं टूट पड़ना है, गलत तरीके से डिमांड नहीं बढ़ानी है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आर्टिकल यहाँ पे आप लोग देख पाओगे, बोला जा रहा है मेकिंग सोशल वेलफेयर यूनिवर्सल। इसमें देखो बोला ये जा रहा है जो आज के टाइम पर स्कीम्स हैं बहुत सारी, उसके ऊपर हम लोगों को काम करना पड़ेगा और एक इम्पोर्टेंस देनी पड़ेगी। कोविड नाइन्टीन के टाइम पर जब सबसे ज़्यादा खतरा हुआ है, पूरे दुनिया को पहुंचा है, फूड इनसिक्योरिटी देखने को मिली है, यानी कि देखो लोगों को खाना नहीं मिल पाया है, बहुत सारे लोगों को हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी हद तक बर्बाद हो चुका है। तो उसको देखते हुए यहाँ पे आप देख पाओगे जो गरीबी है, गरीबी काफ़ी हद तक बढ़ी है। 75 मिलियन पीपल जो है वो गरीबी के अंदर आ चुके हैं, ठीक है, गरीबी की चपेट में आ चुके हैं। सेकेंड वेव ने और ज़्यादा कमर तोड़ दी है। तो उसके बाद हम लोगों को अपनी जो भी स्कीम्स हैं उनके ऊपर काम करना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे बताया गया है जो स्कीम्स हैं जो आज के टाइम पर ज़रूरत है काफ़ी ज़्यादा, उसको जिनके ऊपर काम नहीं करा गया है अभी तक, आप उनको स्कीम को वापस से वर्किंग में लेकर आओ, एक इंपॉर्टेंस आपको देनी पड़ेगी। बहुत सारी कंट्रीज़ है, एग्जाम्पल यहाँ पे आयरलैंड का दिया गया है। आयरलैंड ने पुअर लॉ सिस्टम स्कीम चलाई है जहाँ पर इन्होंने काफ़ी अच्छी तरीके से पुअर्स को ट्रीट किया है। उसी तरीके से हमारे पास भी बहुत सारी स्कीम है भारत के अंदर, similar kind of social securities scheme आपको देखने को मिलेंगी। और उसी तरह से यहाँ पे हमने पोलियो को ख़त्म किया है। पोलियो में काफ़ी अच्छी तरीके से हमने इंडिया को पोलियो फ्री बनाने का डिसीजन भी लिया है और इंडिया को पोलियो फ्री डिक्लेयर कर भी दिया गया था। ठीक है, तो यहाँ पे आपको इसके बारे में ध्यान देना है। उसी तरीके से हमारे पास और भी अन्य बहुत सारी स्कीम्स हैं, उनके ऊपर काम करना पड़ेगा। एक यूनिवर्सल सिस्टम है, ठीक है, यहाँ पे आप देख पाओगे कौन कौन सी स्कीम सबसे मेन है, जैसे कि P M G K Y यानी कि प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना, जिसमें हम लोग आ, खाना वगैरह प्रोवाइड करवाएंगे, फूड ग्रेन्स प्रोवाइड करवाएंगे फ्री में। उसके साथ साथ यहाँ पे मनरेगा हो गया, एम जी नरेगा जिसको बोलते हैं, Mahatma Gandhi national rural employment guarantee scheme. इसमें क्या होगा कि जो भी यहाँ पे वर्कर्स हैं उनको सौ दिन का मजदूरी प्रोवाइड करवाई जाएगी, सौ दिन का काम दिया जाएगा। इस तरीके की स्कीम के ऊपर हमें वर्क करने की आज के टाइम पर काफ़ी ज़्यादा आवश्यकता पड़ गई है। इस कोविड नाइन्टीन पैंडमिक की वजह से लोगों के पास जॉब्स वगैरह है नहीं, तो इनके ऊपर काम करना पड़ेगा, एजुकेशन प्रोवाइड करवानी पड़ेगी, बहुत सारे और भी हम लोगों को बेनिफिट्स देने पड़ेंगे ताकि जो है पीपल आज के टाइम पर थोड़ा बहुत सेटिस्फाई हो पाएँ, क्योंकि बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्रॉब्लम्स आज के टाइम पर क्रिएट हो चुकी हैं। सेंट स्टेट और जो सेंटर स्कीम्स हैं इन सबको एक कंसोलिडेटेड मैनर में काम करना पड़ेगा, मिलकर आपस में कंसोलिडेट इकट्ठे कर दो, सबको मिला दो सारी स्कीम्स को, स्टेट और जो सेंट्रल गवर्नमेंट है सब मिलकर काम करेंगे तब हम लोग आगे बढ़ पाएंगे, ऐसा भी यहाँ पर बताया गया है। फोकस करो डेटा डिजिटाइजेशन के ऊपर, ठीक है, डिसीजन मेकिंग के ऊपर और साथ ही साथ कोलेबोरेशन के ऊपर। जो भी स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट है वो कोलेबोरेशन करे ज़्यादा से ज़्यादा तो ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। ओके, उसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। एट द लास्ट आर्टिकल, यहाँ पे एक छोटा सा आर्टिकल यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है तो हम लोग इसको भी डिस्कस कर लेते हैं हाथों हाथ। नाउ यहाँ पर बोला ये गया है temple are not fiefdom of the state. Fiefdom क्या, फीफडॉम क्या होता है? एक टेरिटरी या फिर आप कह सकते हो टेरिटरी, ठीक है, जो कि कंट्रोल करी जाती है एक पर्सन के द्वारा, एक पर्टिकुलर पर्सन और ग्रुप के द्वारा, तो उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। देखो एक क्वेश्चन ये है, यहाँ पे कम्युनिटी यहाँ पे डिमांड ये करती है कि जो गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट को मंदिर वगैरह से दूर रहना चाहिए। क्यों? क्योंकि काफ़ी अनकंट्रोल करप्शन देखने को मिल जाता है, चोरी, डकैती, डिस्ट्रक्शन, ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती हैं, ऐसा यहाँ पर देखने को मिला है। ठीक है, उसके साथ साथ यहाँ पे एक दो चीज़ें हैं जिसके बारे में आप एक छोटा सा आइडिया रख सकते हो, जैसे कि एक यहाँ पर केस दे रखा है, ठीक है, आ, ये जो केस है यह है Raja Bira Kishore versus the state of Orissa. ठीक है, इसमें जो कोर्ट है, आप कह सकते हो जो परफॉर्मेंस है पूजा की, इसको एक सेकुलर एक्ट माना गया। ठीक है, देखो बहुत सारी ऐसे यहाँ पर आप देख पाओगे हिंदुज़्म के अंदर देखने को मिलता है कि जो रिलीजियस प्लेसेस हैं वहाँ पर बहुत सारे आप कह सकते हो कि सेक्शंस को, बहुत सारी कास्ट को नहीं आने दिया जाता है, ठीक है। तो उस चीज़ के बारे में यहाँ पे बताया गया है जो हिंदुइज्म है वो एक सेकुलर एक्ट है, ऐसा यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया। उसके बाद यहाँ पे दो तीन आप कह सकते हो कि आर्टिकल्स के बारे में डिस्कशन किया गया है। ये भी हमारे कुछ काम के हैं नहीं इतने, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। इसमें ज़्यादा कुछ भी नहीं है आर्टिकल में, लेकिन फिर भी यहाँ पे दो दो तीन चीज़ें हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पे बता दिया कि जो यहाँ पे गवर्नमेंट है, सबसे मेन चीज़ यहाँ पे ये बोला गया है कम्युनिटी जो है ये डिमांड करती है गवर्नमेंट को मंदिर वगैरह से दूर रहना चाहिए, क्योंकि वहाँ पे करप्शन, चोरी, डिस्ट्रक्शन, ये सारी चीज़ें काफ़ी हद तक देखने को मिल जाती हैं। उसके बाद जो राइटर हैं इस आर्टिकल के, उन्होंने पॉइंट आउट किया हमारी कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने जो भी फ्रेम करे हैं कुछ क्लॉजेस उसके ऊपर। सबसे पहला आर्टिकल 25, आर्टिकल 25 सब क्लॉज 2 यहाँ पे आप देखने को मिलेगा, ये पावर देता है स्टेट को कि वो लॉज वगैरह बनाए, ठीक है, कि जो अलग अलग क्लासेस, अलग अलग सेक्शंस ऑफ हिंदू सोसाइटी में यहाँ पर हिंदू टेम्पल्स में एंटर कर सकते हैं, यानी उसके बारे में यहाँ पर लॉज वगैरह बनाए जाए, ठीक है। स्टेट स्टेट बनाता है, स्टेट को पावर देता है ये वाला आर्टिकल। उसके बाद आर्टिकल 25 2A ये पावर देता है स्टेट को कि जो भी इकोनॉमिक, फाइनेंशियल, पॉलिटिकल और कुछ अदर सेकुलर एक्टिविटीज़ हैं उनको रेगुलेट करा जाए, ठीक है, जो भी रिलीजियस प्रैक्टिस से रिलेटेड हो। उसके बाद आर्टिकल 25 2B यहाँ पर ये पावर देता है ये स्टेट को कि ये कुछ लॉज वगैरह बनाए ताकि का, जो का, क्लासेस हो गई, अलग सेक्शंस हो गए, अलग क्लासेस क्लासेस हो गई, इन सबको हटा दिया जाए, इन सबको अलग कर दिया जाए हिंदू सोसाइटी से कि वो हिंदू टेम्पल्स के अंदर एंटर ना करें, ठीक है। लॉज वगैरह बनाए सोशल वेलफेयर को लेकर, रिफॉर्म को लेकर, ठीक है। तो उसके बारे में यहाँ पर ये वाला आर्टिकल बताया गया है। फ़िलहाल यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं था तो उसके बारे में मैंने बताया। यहाँ पे आपके लिए ज़्यादा कुछ नहीं है, एग्ज़ाम में हम लोग इसमें से कुछ नहीं निकाल सकते अपने एग्ज़ाम में लिखने के लिए, ठीक है। तो ये फ़िलहाल ये कुछ आर्टिकल्स थे और साथ ही साथ यहाँ पे एक जजमेंट था तो मैंने आपको बता दिया। फ़िलहाल आप लोग यहाँ पर स्किप कर सकते हो। ओके, नाउ इसके साथ करते हैं हम लोग अपने यहाँ पे देखो हो क्या रहा है, यहाँ पे एक तरीके से गवर्नमेंट को बोला जा रहा है गवर्नमेंट मैनेज नहीं कर पाती है टेम्पल्स वगैरह को, गवर्नमेंट को दूर रहना चाहिए, सरकार को इन चीज़ों से दूर रहना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे बहुत हद तक चीज़ें ऐसी देखने को मिल जाती हैं, कुछ लॉज वगैरह बना दिए जाते हैं जिसमें कि हिंदूज़ वगैरह कह, कह सकते हो आप हिंदू के टेम्पल्स वगैरह हैं, उसमें काफ़ी सारी क्लासेस वगैरह हो गई या सेक्शंस हो गए जिनको एंट्री नहीं दी जाती है, तो ऐसा यहाँ पे नहीं होना चाहिए बिल्कुल भी। ओके, तो गाइस इसी के साथ करते हैं हम लोग अपने न्यूज़पेपर एनालिसिस को समाप्त। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day.